हेलो दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे लॉग इन आइडी और पासवर्ट MCA साइट पर कैसे क्रिएट करते हैं तो सबसे पहले आप Google Chrome को ओपन कर ले और इसमें MCA आप टाइप करें उसके बाद आपका MCA का पेज ऐसा खुल जाएगा तो आप लोग देख सकते हैं कि MCA का पेज हमारा खुल चुका है फिर उसके बाद आप लोग साइणिंग पर क्लिक करें या आप यहाँ My Workspace पर भी क्लिक कर सकते हैं तो वैसा ही पेज आपको यहाँ भी खुल जाएगा या तो आप साइनिंग पर क्लिक करें या My Workspace पर दोनों जग आपको वैसा ही पेज खुल के आ जाएगा उसके बाद आप लोग रिजिस्टर नाव पर क्लिक करें कुछ करें के तो आपको को का अइसा पेज आ जाएगा सामने यहां पर नियुजर रिजिस्टेशन है जो भी अपना नियुए रिजिस्टेशन आ टीओ पासपेट क्रेट करना चाहते हैं यहां क्या करें पहले अपना नाम लिखें यहां पर मैंने अपना नाम लिखते है अजय कुमार सिंग आप यहां डेट वबर्त लिखें डेट वबर्त हमारा हो ठीक है उसके बाद है जेंडर होता है मेल और फिमेल उसके बाद आप यहां एड्रेस लिख दें एड्रेस हमारा हो गया लक्षू नेदर देल ही ठीक है सीटी आप लिख देल ही ठीक है स्टेट आप लिख देली पीन कोड लिख दें 110092 लक्षू नेगर का उसके बाद अगर आपको SMS फासिलिटी चाहिए फोन पे तो यस करें अगर नहीं चाहिए तो नो करें अगर आपके पास टेलिफोन नमबर है तो आप लिखे अगर नहीं है तो छोड़ दें फैक्स अगर नमबर है तो फैक्स नमर यहां लिख दें उसके बाद आप मॉवाइल नमर डालें हमने मॉवाइल नमर डाल दिया फिर उसके बाद email आइडिय आप डाल सकते हैं email आइडिय आप डाल दें फिर से confirm email डालना है हमने अपना confirm email डाल दिया फिर उसके बाद आता है हमारा यूजर नेम और पासवर्ट तो यूजर नेम पासवर्ट आप क्रियेट कर लिए हमने कर लिया और इसके बाद हम लोग पासवर्ट को डालते हैं ठीक है तो हम लोग पासवर्ट डाल लिए उसके बाद हमारा आता है पास्पर्ट रिकवरी कोश्चन यानि अगर आपको अगर आप पास्पर्ट भूल जाते हैं तो आप किस चीज से रिकवरी कर सकते हैं तो यहाँ पर कुछ आप्शन दिया गया है तो हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं कि वाट वज योर फस्ट श्कूल याप सबसे पहले तो हम लोग यहाँ कर दिया है कि उसके बाद आप डिटेल सही सही फिल किया है कि नहीं किया है तो हमने सारा डिटेल फिल कर दिया है उसके बाद हम लोग यहां create my account पे click करेंगे तो हमारा MCE के साइट पर हमारा login और password create हो जाएगा और आपके mobile नमबर पर और email पर आपका वो चला जाएगा ठीक है तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हम लोग login ID और password create करते हैं MCE साइट पर ठीक है मैंने already create कर चुका है यह चलते मैं यहां create नहीं करूंगा